तो hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं SUBEX LTD के बारे में और इसमें काफ़ी जो इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं जो आपके साथ आज मैं डिस्कस करने वाला हूँ। और जस्ट हमने कल ही कुछ पैटर्न्स के बारे में डिस्कस किया था और उस पैटर्न वो पैटर्न हमें आज देखता हुआ दिखता हुआ मिल गया, हमें ब्रेकडाउन होता हुआ मिल गया है और स्टॉक में गिरावट भी आनी स्टार्ट हो गई है। और गाइस स्टॉक कहाँ तक गिर सकता है तो वो भी हम बताएंगे इस वीडियो में, और क्या कुछ स्टॉक में आगे हो सकता है, क्या हमें इसमें इसमें सेल करके निकल जाना चाहिए। सो गाइस यहाँ पर काफ़ी कुछ चीज़ें हैं जो मैं बताने वाला हूँ। अगर हाँ आपको सेल करके निकल जाना चाहिए ज़्यादा क्वांटिटी हो तो, अगर आपको अभी भी उम्मीद है subex बढ़ेगा, SUBEX LTD रिवर्स हो सकता है, तो गाइस आप गलत फहमी में हो क्योंकि स्टॉक में एक गिरावट आ सकती है। वो गिरावट आपके लिए बड़ी गिरावट है या छोटी गिरावट है वो हम नहीं कह सकते, बट कहीं ना कहीं आज हम सपोर्ट लेवल भी आपको बताने वाले हैं और किस तरीके से स्टॉक कौन से पैटर्न बना के स्टॉक गिर रहा है उसके बारे में मैं बताने वाला हूँ। और जो नए इन्वेस्टर्स हैं, जो बिगिनर्स हैं, उनके लिए एक अपॉर्चुनिटी भी मिलने वाली है, वो भी मैं बताने वाला हूँ। सो वीडियो को एंड तक देखना और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना गाइस फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के LATEST NEWS के लिए। तो गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस SUBEX LTD एक IT सेक्टर का स्टॉक है और काफ़ी दमदार स्टॉक हमें नज़र आ रहा था जब तक ये बढ़ रहा था, बट अभी इसमें एक ऐसा पैटर्न बन रहा है जिसकी वजह से ये स्टॉक गिरता हुआ नज़र आ सकता है। तो पहले बात करेंगे करंट प्राइस के बारे में। तो करंट प्राइस इसका चल रहा है तिरपन रुपये तीस पैसे का और इसने क्लोजिंग दी है तिरपन रुपये तीस पैसे पर। और देखा जाए कितना स्टॉक गिरा है, एक रुपये पंद्रह पैसे तक स्टॉक गिरा है दो पॉइंट ग्यारह परसेंट के हिसाब से। और गाइस अब बात करते हैं उस पैटर्न की। तो पैटर्न यहाँ पर आप देखकर समझ ही गए होंगे पैटर्न कौन सा है। तो इसे हम सब लोग फॉलिंग वेज के नाम से जानते हैं और फॉलिंग वेज के नाम से हम इसे जानते हैं गाइस। और इस पैटर्न में होता क्या है, यहाँ पर तो आप समझ ही गए होंगे, ऊपर से एक पॉल बनता है, फिर नीचे से इन्वर्टेड यहाँ पर एक यहाँ पर ए बना है, क्या बोलते हैं अपना, तो एक फ्लैग बना है, तो हम इसे इन्वर्टेड फ्लैग पैटर्न भी हम इसे कहते हैं। Sorry guys, inverted flag pattern हम इसे कहते हैं। और देखा जाए तो स्टॉक में यहाँ पर हमें ब्रेकआउट मिला नीचे की ओर और ब्रेकआउट ब्रेकडाउन मिला है और सीधा ये नीचे की ओर आया है। तो यही इन्वर्टेड फ्लैग पैटर्न में आपको बताने वाला हूँ SUBEX LTD में। चलते हैं सीधा, तो यहाँ पर हम आ गए हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो पॉल बन बना लिया है और एक फ्लैग भी बना लिया है। तो इन्वर्टेड फ्लैग पैटर्न यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा।
और यहाँ पर ए सपोर्ट भी ले रहा है, यहाँ पर सपोर्ट लिया, यहाँ पर रिजेक्शन मिला और यहाँ से स्टॉक सपोर्ट लेके ऊपर गया, फिर इस लेवल से ए फिर से नीचे की ओर आता हुआ नज़र आ रहा है। तो यहाँ पर वही हुआ गाइस, एक राइजिंग वेज पैटर्न भी हम इसे कह सकते हैं और एक पॉल एंड फ्लैग पैटर्न भी हम इसे कह सकते हैं, बट इन्वर्टेड। तो यहाँ पर हमें ब्रेकआउट मिला, कौन से लेवल पे? इस लेवल पे, इस लेवल पे ब्रेकआउट हमें मिला है और यहाँ से रिटेस्ट करके सीधा नीचे आएगा। तो सपोर्ट लेवल क्या है? तो सपोर्ट लेवल यहाँ पर अड़तालीस रुपये तक स्टॉक यहाँ पर गिर सकता है और अड़तालीस रुपये के लेवल से सपोर्ट लेके ऊपर जा सकता है। तो अड़तालीस रुपये का लेवल ही क्यों, तो उसके बारे में मैं, मैं बताता हूँ यहाँ पर। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस लेवल पे स्टॉक ऑलरेडी सपोर्ट ले चुका है और यहाँ से एक रिजेक्शन मिला था स्टॉक को, फिर यहाँ से नीचे आया और इस लेवल पे सपोर्ट लिया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया और यहाँ से सीधा स्टॉक ऊपर की ओर गया, यहाँ पर सपोर्ट लेके फिर से ऊपर की ओर गया। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि यहाँ पर ही ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है, तो यहीं पे सपोर्ट लेके ऊपर की ओर जा सकता है। तो जो नए इन्वेस्टर है, नए बिगिनर है, जो बिगिनर्स है, वो अड़तालीस के लेवल पे ख़रीद सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर subex के बारे में एक चीज़ थी जो मैंने आपके साथ शेयर की और यहाँ पर आप देख सकते हो पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर यहाँ पर ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो पाँच पैसे स्टॉक गिरा है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो नाइन परसेंट के हिसाब से। एक महीने के टाइम फ्रेम पर एक रुपये साठ पैसे तक स्टॉक यहाँ पर बढ़ा है थ्री पॉइंट ज़ीरो नाइन परसेंट के हिसाब से। और वही गाइस हम बात करें अगर छः महीने के टाइम फ्रेम पर तो पंद्रह रुपये तक स्टॉक में गिरावट है माइनस इक्कीस पॉइंट छियानवे परसेंट के हिसाब से। और ओपन हुआ था स्टॉक, आज क्या कुछ हुआ है वो भी डिस्कस करेंगे। ओपन हुआ था चौपन रुपये नब्बे पैसे के प्राइस पे, हाई लगाया था चौपन रुपये नब्बे पैसे का ही। और आज स्टॉक में ज़रा सा भी एक पैसे की भी बढ़त नहीं है, सीधा गिरा ही है और तिरपन रुपये पर ही रुका है। और देखा जाए market cap two point ninety one thousand crore का मार्केट कैप है। मार्केट कैप अच्छा है, एक मिड कैप स्टॉक बनाता है स्टॉक को। पी रेशियो पी रेशियो उनसत्तर पॉइंट इकतालीस का है, dividend one point forty one percent का है। सो फिफ्टी टू वीक्स का हाई और लो भी हम देखेंगे तो हाई की अगर बात करें चौहत्तर रुपये चालीस पैसे का हाई है, बावन वीक का लो तेईस रुपये बीस पैसे का दिख जाएगा। रेजिस्टेंस और सपोर्ट लेवल डिस्कस कर लेते हैं। तो फर्स्ट रेजिस्टेंस लेवल पचपन रुपये बीस पैसे का है, सेकेंड रेजिस्टेंस लेवल पचपन रुपये पचानवे पैसे का है और थर्ड रेजिस्टेंस लेवल छप्पन रुपये पचास पैसे का है। और सपोर्ट लेवल अगर देखें तिरपन रुपये नब्बे पैसे का फर्स्ट सपोर्ट लेवल है, सेकेंड सपोर्ट लेवल तिरपन रुपये पैंतीस पैसे का है और थर्ड सपोर्ट लेवल बावन रुपये साठ पैसे का दिख जाएगा। और वही वाइज अगर बात करें प्राइस परफॉर्मेंस की तो अच्छा खासा इंप्रूवमेंट हो रहा है इसमें भी। और वन वीक का देखा जाए तो माइनस में है, minus zero point seventy four percent. One month का यहाँ पर प्लस में है three point zero nine percent. Three months का one point forty three percent plus में है।
ईयर एंड हाफ का minus one point fifty seven percent यहाँ पर माइनस में है और वन ईयर का है eighty five point seventy one percent और थ्री ईयर्स का eight hundred and eleven point eleven percent के आसपास दिख जाएगा। सो अब बात कर लेते हैं गाइस क्या कुछ ट्रेड वैल्यूज़ हैं और क्या कुछ कॉम्बिनेंट डिलीवरीज हैं। और ट्रेड वैल्यू की अगर बात करें तो 49 लाख के समथिंग का ट्रेड वैल्यू हमें देखने को मिल रहा है और 23 लाख के समथिंग का कॉम्बिनेंट डिलीवरी देखने को मिल रहा है। एस्टरडे की बात करें 57 लाख के समथिंग का ट्रेड वैल्यू है और 25 लाख के समथिंग का कॉम्बिनेंट डिलीवरी है। और वही गाइस अगर बात करें वन वीक के एवरेज का तो 58 लाख के समथिंग का ट्रेड वैल्यू है और 24 लाख के समथिंग का कॉम्बिनेंट डिलीवरी और वन मंथ के एवरेज में 91 लाख के समथिंग का ट्रेड वैल्यू और 34 लाख के समथिंग का कॉम्बिनेंट डिलीवरी देखने को मिल जाएगा। सो अब बात कर लेते हैं कम्युनिटी सेंटीमेंट्स के आंकड़े। तो कम्युनिटी सेंटीमेंट्स के आंकड़ों में 93% तक जो लोग हैं वो यहाँ पर बाय कॉल दे रहे हैं और 7% जो लोग हैं वो यहाँ पर सेल कॉल दे रहे हैं। तो सेल कॉल के लिए भी कहा जा रहा है, बाय के लिए भी कहा जा रहा है, डिपेंड करता है आपके ऊपर। बट ब्रेकआउट मिला है नीचे की ओर तो नीचे ही ये स्टॉक आने वाला है। रेवेन्यूज़ अच्छे खासे बढ़े हैं, 2017 से 2021 तक 372 करोड़ का रेवेन्यू बढ़ा है हाईएस्ट 2021 में, और साथ ही नेट प्रॉफिट भी 2017 में माइनस में था, 2018-19 में प्लस में था, 2020 में फिर से माइनस में चले गया और 2021 में रिकवरी की और इक्यावन करोड़ पे आके है रुका हुआ है। और बात करेंगे अब शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की, तो शेयर होल्डिंग पैटर्न में F I S, D I S, public, others चारों हैं बट प्रमोटर्स नहीं है। अगर बात करूँ मैं यहाँ पर पब्लिक होल्डिंग तो 96.93% की है गाइस, और डी आई की होल्डिंग 0.02% की और एफ आई की होल्डिंग 0.26% की, और जो अदर्स की बात करूँ 2.79% की होल्डिंग उनकी भी है। सो गाइस काफ़ी कुछ था स्टॉक में जो हमने आपके साथ शेयर किया, और वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। Thank you.